Elon Musk समर्थिट SpaceX भारत में satellite gear बनाने के लिए स्थानिय फर्मों के साथ साज्यदारी करेगा Elon Musk का SpaceX भारतिय फर्मों के साथ स्थानिय रूप से उपगरा संचार उपकरन बनाने की योजना बना रहा है जिसमें antenna system और user terminal devices शामिल है क्योंकि ये अगले साल देश में अपनी high-speed Starlink उपगरह broadband सेवाओं को launch करने के लिए तैयार है SpaceX अपने Starlink उपकरनों के लिए उटपादों के निर्मान के लिए भारतिय उद्योग के साथ मिलकर काम करने के तरीके खोजने के लिए उटसाहित है Matt Botwin निदेशक ने सोमवार को SpaceX के दूर संचार विभाग DOT के साथ पहली आधिकारिक बातचीत के दौरान कहा कमपनी हमेशा अपनी वैश्विक आपूर्ती श्रिंखला की दक्षता को अधिक्तम करने के अवसरों की तलाश करती है और अब उन अवसरों को पहचानने के लिए भारत में अपने भागीदारों के साथ काम करने की उम्मीद कर रही है Botwin ने कहा Department of Telecommunications ने वैश्विक उपग्रा कमपनियों के साथ एक बैठक बुलाई थी जिसमें स्थानिय रूप से निर्मान उपग्रा संचार गियर के लिए एक समग्र रोड में उसके लिए एक सक्षम नियामक व्यवस्था बनाने के तरीकों पर चर्चा की गई थी भारत का साटलाइट बेस्ट कम्यूनिकेशन्स क्षेत्र स्पेसिक्स भारती ग्लोबल समर्थित वनवेब औन जेफ बेजोस के नेत्रित्ववाली अमजॉन की QI पपर योजना साथ हगले साल से भारत के नवजात उपग्रह ब्रॉडबेंड क्षेत्र में प्रवेश करना चाहता है बॉट्विन ने कहा SpaceX लंबे समय से भारतिय ओद्यों के क्षेत्र के साथ काम कर रहा है अपने कई रॉकेटों के लिए स्टील और स्टील च्यूबिंग खरीद रहा है उन्होंने कहा कि यह भारत में हाडवेय और साथलाइट कॉम्पोनेंस और साथलाइट ब्रॉडबेंड नेट्वक के कॉम्पोनेंस के निर्मान के लिए प्रतिबद्ध है SpaceX भारत में अपनी स्टालिंक साथलाइट इंटरनेट सेवा के बीटा संसकरन के लिए 99 डॉलर की फुली रिफंडबल डिपोजट प्री और स्वीकार कर रहा है इसकी वेबसाइट के अनुसार, कम्पनी की उपग्रह ब्रॉडबेंड सेवाओं को 2022 में भारत में लक्षित किया जा रहा है बैठक के दौरान, साथलाइट कम्पनियों ने 5G मोबाइल सेवाओं के लिए 28 गीगाहट्स बैंड में एमेम वेव साथलाइट स्पक्टरम की नीलामी से भारत सरकार को द्रिर्ता से स्ट्रॉंगली डिसकरज किया यह कहते हुए कि इस तरह के कदम से उनकी डेटा डाउनलोड गती और भारत में भागोलिक पहाँच प्रभावित होगी प्रतिष्ठित 28 गीगाहट्स स्पक्टरम 27.5 गीगाहट्स से 29.5 गीगाहट्स तक की बैंड रेंज के साथ वर्तमान में विशेश रूप से साटलाई प्लेयर्स द्वारा उप्योग किया जाता है लेकिन इसे 5G सेवाओं के लिए एक अत्यधिक कुशल बैंड माना जाता है टैली कॉम कमपनियों ने अपनी ओर से बार बार डेपार्टमेंट अफ टैली कम्यूनिकेशन्स को बताया है कि 28 गीगाहट्स स्पक्टरम की अनुपलब धता भारत के 5G को जटका दे सकती है उन्होंने कहा कि इन एरवेवस के बिना 5G परिनियोजन लागत बढ़ जाएगी और अल्ट्रा फास्ट वायरलेस ब्रोडबैंड सेवा देश में अप्रभावी हो जाएगी